योगी आदितनाच जी आप से हाथ जोड़के निमेदन है कि मुख्य सेविका की भर्ती को कोट केक से मुख्य कीजिए और भर्ती को पूरा कीजिए मुख्य सेविका की भर्ती 2021 के पैर से निकली थी, चार साल हो गए है, अभी तक भर्ती पूरी नहीं हुई है मेरी मम्मी जनता दरबार जाती है, वहाँ पे उनकी कोई नहीं सुनता अगर आप चाहे तो कल के कल भर्ती पूरी हो सकती है आप से हाथ जोड़के निमेदन है कि मुख्य सेविका की भर्ती जल्द से जल्द पूरी कीजिए प्लीज आपने देखा मुख्य सेविका भर्ती के लिए एक छोटी सी बच्चे कितना रिक्वेस्ट कर रही है सीम योगी अधितनाजी से कई बार रिक्वेस्ट कर रही है कि इस भर्ती का पढ़ाम जारी किया जाए छात्राएं इतना परिशान है और आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश अधिना सेवाच्चन आयोग यूपिटर परलेसी मुख्य सेव का डीवी पढ़ाम जारी करो तीन साल से अधिक समय परंतु भर्ती प्रिकिरिया पूरी नहीं तो मुख्य सेव का की छात्राएं आज आयोग पहुँच चुकी है भर्ती को लेकर आगे जो भी अपडेट मिलेगी तो आपको जलसल सुचित तरने का प्रियास किया जाएगा आईटे अंदेशक के अभ्यर्ती उस दिन आयोग गए थे सुचना देना मिस हो गई थी तो आज आपको अपडेट दी जा रही है आईटे अंदेशक के अभ्यर्तों की मुलाकात होई थी और अभ्यर्तों को अश्वासन भी दिया गया है अभ्यर्तों को बताया गया है कि 27 जुलाई तक आईटे अंदेशक का पड़ाम देखने को मिल जाएगा अच्छी खबर ये है और जो भी जानकारी मिली है उम्मीद यही है कि इसी महिने 27 के आसपास अंदेशक भर्ती का पड़ाम देखने को मिल जाएगा तो आप सभी अभ्यर्तों को परिशान होने की जुरत नहीं है आपके लिए अच्छी खबर है देखे सरकारी पदों पर निकलने वाली लोवर पिसी एस के प्रारंबिक एर्थक के विज्यापन जारी करने की मांग देखे सरकारी नौकरी की आस में बैठे पढ़े लिखे अभ्यर्तों ने उत्तर प्रदेश अधिनस सिवचन आयोग के सचिप को पत्र लिखकर आयोग द्वारा समलित होने वाले अवर अधिनस प्रिटियोगात्मत परिच्छा के विज्यापन जारी करने की मांग दिये पत्र में कहा कि लोवर PCS का विज्यापन बस 2019 में 672 पदों के सापिक्ष जारी किया गया था उसके बाद कोई विज्यापन जारी नहीं किया गया जिससे अभ्यर्तियों को तयारी करने में दिक्कत आ रही है अधियाचन प्राप्त होने पर भी भर्ती का विज्यापन जारी ना करना अभ्यर्तियों के साथ अन्या ही नहीं उनके भविश्य से खिलवार है विभिन जन पदों से विज्ध्यर्तियों द्वारा मांगी गई आट कारी से पता चला कि विभिन सरकारी भागों में अनेकों पदों पर भर्तियाँ निकली लेकिन उनके विज्यापन जारी ना होने के कारण अभ्यर्तियों से बन्चित रह जाते हैं तो आप देखी रहे हैं भरतियों की क्या कंडिशन हैं, बिज्यापन जारी नहीं किया जा रहा है, कै सालों से बिज्यापन जारी नहीं हो रहे हैं। लुवर PCS भर्ती बिग्यापन के लिए अभ्यर्ती जनता दरवार गए थे, गोरकपुर गए हुए थे, अभ्यर्तु की डारेक्ट मुलाकात मानी योगी अधितनाद जी से हुई, मुक्फंत्री जी ने अस्वासन भी दिया है कि इस भर्ती का बिग्यापन जल से जल जारी किया जाएगा, आप सभी को परिशान होने की जुरत नहीं है, आपकी भर्ती पर बिसेज ध्यान दिया जाएगा, तो उम्मीद यही करते हैं कि मानी योगी अधितनाद जी ने जो कहा है, वो जल्द पूरा होगा, भर्ती बिग्यापन भी आपको जल देखने को मिल सकता है, आगे देखिए, वीडियो 2018 का अंतिम पड़ाम जारी कराने है तू, सब साथ आए, वीडियो 2018 का अंतिम पड़ाम जारी करो, 6 साल से अधिक समय, परन्तु वीडियो 2018 भर्ती पूरी नहीं, 24 चुलाई आयुक चलो, वीडियो 2018 के अभ्यर्ती 24 चुलाई को आयुक पहुँच रहे हैं, जितने भी अभ्यर्ती इस वीडियो को देख रहे हैं, सभी अभ्यर्ती वीडियो को ज़्यादस ज़्यादस सेर करें, ज्यादस ज्यादा अभर्टों तक इस Бात को पहुंचाने की कोशिस करें जिससे भारी संख्या में अभ्थिरती पहुँच सकें क्योंकि यदि आपकी संख्या कम होगी तो आपकी बात नहीं सुनी जाएगी आपकी भर्थी को टाल दिया जाएगा इसलिए ज्यादा संख्या में पहुचने की कोशिस करें जूनिय असिस्टेंट 1262 टाइपिंग डेट जारी करो यूपिटर पर लेसी अपनी सुष्टी दूर करो टाइपिंग डेट जारी करो 29 जुलाई दिन सौंबा ठीक 9 एम पिकप भवन लखनो अधिक से अधिक संख्या में आएं आयो तो सभी अभ्यरतों को पहुचना है और ज्यादा से ज्यादा संख्या में पहुचना है दि आप सभी अभ्यरती ज्यादा संख्या में पहुचेंगे तो आपकी बात जरूर सुनी जाएगी और टापिंग डेट भी जारी की जाएगी आगे देखिए जुनियर इंजिनियर 2018 पड़ाम को लेकर राजधाने में अजीवों गरी कारणामे करते देखे अभ्यरती यूपी ट्रेपल सी द्वारा बस 2018 में जूनियर इंजिनियर की भरती निकाली गई थी बस 2018 में निकाली गई जूनियर इंजिनियर भरती 6 साल बाद भी पूरी नहीं तो 6 साल हो चुके हैं लेकिन इसके बाद भी ये भरती पूरी नहीं हुई है लापता जेई 2018 अंतिम परड़ाम की तलास अभ्यर्तों ने हेल्प भी मागी है देखे 6 साल से लापता परिच्छा परड़ाम की तलास अभ्यर्तों ने अनोखे अंदाज में पोश्टर बनवा कर जताया ब्रोथ सहर बासियों से मदद की अपील हजरत कंज में पोश्टर लेकर ब्रोथ जताते अभ्यर्ती उत्तर प्रिदेश अधिना सिवचन आयोग की जूनियर इंजिनियर भर्ती का अंतिम परड़ाम चारी करने और निउक्ति की मांग को लेकर बीते दो साल से एको गार्डन में धन्ना दे रहे अभ्यर्तों ने अब जनता से मदद मागी है सुक्रवार को अभ्यर्तों ने अनोखे अंदाज में लिखे बैनर पोस्टर लेकर सहर के कई चौराहों पर जनता से मदद की गोहाल लगाई जेई अभ्यर्ती मयूर वर्मा ने बताय कि उत्तर प्रिदेश अधिना सिवचन आयोग ने बस 2018 में अबर अव्यंता पदों के लिए भरती निकाली थी परिक्षा का अंतियम प्रडाम अब तक जारी न होने से नुक्ती नहीं मिल पा रही है उन्होंने बताय कि अभ्यर्तों ने सांतिपूर तरीके से हजरत कंच चौराहा विधान भवन मुखमंत्री आवाज भाजपा कार्याल है वह चारवाग रेलवे इस्टेशन पर बैनर पोश्टर लेकर अपनी समस्या जनता के सामने रखकर मदद की अपील की बैनर पर 6 साल से लापता जेई 2018 अंतिम परड़ाम की तलास लिख रखा था तो जेई 2018 के अभ्यर्ती बहुत परिशान है कई साल से प्रियास कर रहे हैं कई बार धन्ना दिया एको गाडम में लंबे समय से धन्ना प्रिद्शन चल रहा है हर एक संभ़ प्रियास किया गया लेकिन अभ्यर्तों ने जो मेहनत की है उम्मीद है कि जल्द आपकी मेहनत सफल होगी जेई 2018 का परड़ाम इसी महिने देखने को मिल सकता है उम्मीद है कि इसी सकता और इसी महिने जेई 2018 का परड़ाम देखने को मिलने के पूरे पूरे चांस है जानकारी मिली है कि जेई 2018 एंड आई टीए अंदेशक इन दोनों भर्ड़ों के परड़ाम इसी महिने देखने को मिल सकते हैं कोई भी परड़ाम आपको पहले देखने को मिल सकता है तो आप सभी अभ्यर्थों को आप परिशान होने की जोरत नहीं है आपकी महनत जल सफल होगी और मैं यही कहूंगी जेई के अभ्यर्थों ने बहुत बहुत महनत की है अभ्यर्थों ने हर तरीके से हर संभव प्रियास किया है बहुत बहुत भाग दोड़ की है जल्द आपको अच्छी ख़बर मिलेगी आगे और भी कोई अपडेट मिलेगी तो जल्द आपको सूचित किया जाएगा धन्यवाद